नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम डिस्कस करेंगे कि इंजापरा आर्डी कैपसूल का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, इंजापरा आर्डी कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और इंजापरा आर्डी कैपसूल की वज़ से क्या side effects हो सकते हैं? Injapra RD एक brand name है. Injapra RD capsule के अंदर दो दवाओं का combination होता है. Injapra RD capsule के अंदर salt composition इसो में prajol 40 mg और domperidone 30 mg होता है. Injapra RD capsule पेट में उत्पन होने वाले acid की मात्रा को कम करता है. Injapra RD capsule का उप्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी दकारे आने पर, सीने में जलन होने पर, पेट में अलसर होने पर, उल्ती आने पर और उल्ती आने का मन होने पर Injapra RD capsule का उप्योग किया जाता है. इंजाप्रा आर्डी कैपसूल को डॉक्तर एंटिबायोटिक दवाओं या अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वज़ा से होने वाले साइड इफेक्स को कम करने के लिए भी लेने की सला दे सकता है। जैसे दर्द को कम करने के लिए उप्योग की जाने वाली दवाओं की वज़ा से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अलसर हो सकती है। इसलिए इन Side Effects को रोकने के लिए भी Dr. Injapra RD Capsule को दर्थ की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है। ज्यादातर एंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य Side Effects में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है। इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वज़से ये side effects ना हो। इसलिए आपका डॉक्तर इंजापरा RD capsule को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा इंजापरा RD capsule का उपयोग कुछ medical conditions जैसे gastric ulcer, acid reflux और Jolinger-Ellison syndrome को treat करने के लिए भी इंजापरा RD capsule का उपयोग किया जाता है। Jolinger-Ellison syndrome एक ऐसी स्थिती है जिसमें पेट में acid का उत्पादन बहुत अधिक होता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृपया वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। Side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में इंजापरा RD capsule की वज़ह से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में इंजापरा RD capsule की वज़ह से कुछ side effects हो सकते हैं। जैसे पेट में दर्ध होना, पेट से गैस निकलना, मुँ में सूखापन होना, सिरदर्ध होना, शरीर की मासपेशियों या जोडों में दर्ध होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती है। इसके अलावा इंजापरा RD capsule की वज़ह से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती है। लंबे समय तक इंजापरा RD capsule का सेवन करने से, यानि कई महीनों या कई सालों तक इंजापरा RD capsule को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B12, कैलशियम, आइरन और मैगनीशियम की कमी हो सकती है। इसलिए डॉक्तर की सला के बिना इंजापरा RD capsule को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए। लंबे समय तक या दिन में कई बार इंजापरा RD capsule को लेने से ऑस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है। आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर इंजापरा आरडी कैपसूल को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं। आरडी कैपसूल का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है। लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को इंजापरा आरडी कैपसूल को लेने की सलाह दे सकता है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका इंजापरा आरडी कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सक कर दे लोाद नापका धन्यवाद आपको वीडियो को सब्सक्राइब कर दे है